जेडियो के राश्च्टय कारेकार्णी में ये फैसला हुआ, सी sırन नितीश ने रुस्ताव लाया था तो सबी ने प्रिस्ताव का समर्थन किया, सी नितीश कुमार ने इसकी गोशना की है तो बड़ा चेहरा नितीश कुमार के करीबी बनवनी के रहने वाले और इससे पहले राजस सबाह सांसत भी भेचा गया और अब बड़ी समयदारी संगठन के अंदर पार्टी के अंदर उनको दी गई है जेडियू के राश्टी कारेकारणी में बड़ा फैसला हुआ है अब कारेकारी अध्यक्ष का वो समयदारी संभालेंगे बात करते हैं जेडियू के ने कारेकारी राश्टी अध्यक्ष संजे जहासे संजे जी आज बड़ी जिम्मेदारी आपको मिली है नितिश कुमार ने आपके उपर भरोसा जताया है राश्टी कारेकारी अध्यक्षी जिम्मेदारी क्या कहेंगा कि इतना बड़ा भरोसा उन्होंने जताया है और इतनी बड़ी जिम्मेवारी मुझे दी है निशित रुप से मैं उनके भरोसे पर खरा उतरने का कोशिस प्रयास करूंगा और पार्टी बिहार के बाहर भी इतीस कुबार ने बड़ा काम किया है इस बिहार के लिए अगर बिह प्रयाक्त पर लाएं बिहार का भलाकि और जो लोग आज घूम रहें बिहार में कैसा बिहार दिये थे वो सब देश का लोग जानता है तो हम लोगों का यह प्रयास होगा कि पार्टी का बिस्तार भी हो और केंडर में जो सरकार अभी बनी है उसमें निस्षित रुप से बि सरकार होगा चुकि आपकी भूनिका बड़ी रही है इसमें बीजेपी जेडियू नेचुरल एलाइन्स है कि नाइन्टी नाइन्टी सिक्स से साथ हम लोग हैं यहां संता पार्टी के टाइम से दो हजार पांच में हम लोगोंने सरकार बदला थम बुनों लोग साथ थे वहां पर बिहार के बदलाओं में उनका भी बड़ा सहयोग रहा है सबर्थन रहा है और मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में निसित रूप से जो एंडिये है बार बार हमारे निता ने कहा भी है पूरी मजबूती से हम लोग बिहार के लिए भी देश के लिए हम लोग काम करते रहें करते रहेंगे कहीं कोई समस्या दिक्कत नहीं है और एक दूसरा प्रस्ताप्रिक क्या पूछा दा दूसरा मेरा सवाल है कि बीएपी और जेडियू का रिलेशन मैं उसके बारे में आपसे सवाल पूछा नहीं कहीं कोई दिक्कत नहीं है इतों परफेक्ट रिलेशन में के नेचरल एलाइन्स है और बड़ा स्मूथ सब कुछ रहेगा और मारे वर्कर से लेके नेता तक में एक कॉडिनेशन है कहीं कोई दिक्कत नहीं रहेगा दोजार पचीज के विधान सभाज चुनाव में किस तरह का संभावना देखते हैं नितीश कुमार का ही नेत्रतु रहेगा इंडिये का आप ही लोगों से पूछता हूँ दिल्ली के मीडिया से में खास करके जो एक नेरेटिव बनाते हैं यहां से 177 सीट पर हम लोग लीड किये हैं विधान सभा में अभी जो चुनाव हुआ है 177 आउट ऑफ 243 में लीड किये हैं 200 सीट से उपर जीतेंगे बिहार का जनता का भरोसा इस गठबंदन और हमारे ने दो हजार पचीस का सिगनल लोग सभाचुनाओं के रिजल्ट में दे दिया है आखर में एक महतुपूर्ण सवाल है सर विसेस राज का दर्जा या विसेस पैकेज लेकिए वो बात करेंगे एमिकबली रास्ता निकाला जाएगी नो कन्फरेंटेशन किसी तरह का और रास्त संजय जहा को जेडियू का कारिकारी अदेक्ष बनाया जाने पर शिवहर सांसद लवली अनंद ने बधाईती है मंतरी अश्योक चोधर ने का कि संजय जहा को जिम्मधारी देने से पीछे पी के साथ जेडियू के रिष्टे प्रगार्ड होंगे साथी जेडियू की बैठग में विशेस राज्य के दरजे के राजनितिक प्रस्ताव पर अश्योक चोधरी ने बताया कि ये जेडियू की पुरानी मांग रही है वहीं आरक्षण का दारा बढ़ाने और उससे सम्विधान की नवी अनसूची में डालने की मांग पर अश्योक चोधरी ने कहा कि इस मुद्धे पर कॉंग्रिस सरकार से कहा कि किंद्र सरकार से जो है वो बात होगी संजे जहा और ललन सिंग पार्टी का पक्षपी एम के सामने रखेंगे हमारे संजे जहा जी को जो हम लोगों के पार्टी के नेता है उनको कारकारी अध्यक्ष निक्त किया गया है और हम समझते हैं कि आने वाले समय में पार्टी के जो हर एक कार्यकरता की इक्षा है कि जनता जो लुनाइटिट एक राष्टिये पार्टी बने उस पे संजेज हाजी की भूमिका अहम होगी रिष्टा और कितना मजबूत होगा रिष्टा प्रगार होगा हम पार्टे जंता पारी के साथि बीर गूर्थम भीस में रहेंगे या विसेश पैकेल दोनों की चर्चा की गई है कि इन दोनों में हमारा पुराना डिमांड है इसको हम लोगों को दिया जाए आखिर में एक सवाल नौमी अनुसूची में जो डालने की बात कही गई है जो अरक्षान के दायरे को बढ़ाया गया था उस पर आप लोग कैसे आके बढ़ाया गया है हम लोगों के जो नेता हैं दिल्ली में हमारे केंद्रिय मंतरी लोग हैं वह बात करेंगे कि इसको या तो नौवे हम लीगल आक्षन भी ले रहे हैं क्योंकि हमने यह जो फर्मूला है यह हम लोगों से बिहार में पहली बार यूस किया है इसलिए इस तरह से हम हाई कोट के निव्रे को सुप्रिम पोर्ट में भी चालेंज करेंगे और सरकार से भी आगरा करें कि इसको नोवी सुची में जाए हम फर्म हैं कि जो जातिय जंगन्ना करके हमने जब अबादी हमारी बढ़ी है तो निश्ची तुरुप से हमारा रेजर तो बहुत सा काम रहता है अब यह जो कार्जकारी अध्यक्स होगे तो पार्टी में यह अपना अधिक समय देंगे जिससे पार्टी काफी धारदार होगा मजबूत होगा और आगामी आने वाला विधान सवागा जो चुलो होगा उसमें हम लोग जो इतियासिक बिज़े ब इन लोग के सामने गरीगों की आगार ठाने की च्छबता दे रही है लेकिन आरधन प्यास बढ़ाया मूल वासी आदी वासी एक होकर हम लोगों का जो संकल्ब हमारे पुरुआ जो का संकल्ब का जो उसको पूरा करने का का हम मिलकर करेंगे बहुत सारे को बहुत पहरी के से अलग अलग राष्टे से आए हैं हम लोगों राष्टि की बढ़क काने का प्रयास करेंगे लेकिन हम लोगों ने संकल्ब दिया है हम जरूर हम लोगों तो फुरुडा समय लगता है जुए हम लोग के पास उप Whew पत तो कारेकरताओं से संबाद बाचीत कर रहे थे का स्वागत भी किया गया साधी आगामी विदान सबा चुनाओ नितीश कुमार के नित्रतों में लड़ने का संकल्प लिया गया नितीश कुमार के नित्रतों पर राष्ट्रिय कारेकरणी ने आस्था जताई नितीश के नित्रतों में जनता के बीच जाने का संकल्प लिया ग प्रस्ताव पास में एक संक्षनात मत और एक पॉलिटिकल रिजिशन नंबर बन नंबर दो उन्होंने राश्टिय कारिकार्णी के सामनी घोष्णा की है अब वो सदैयों के डिये किसी कठवंदन का हिस्सा रहेंगे डाएं बाएं जाने का हमारा प्रशन ही पैदा नहीं उत्ता नंबर तीन जो विहार सरकार ने आरक्षन लागू किया था जिस पर सुप्रिम कोर्ट ने बेहन लगाई है उस पर हम सुप्रिम कोर्ट में जाएं नंबर चार बार्टी के कामकाज में और अधिक एक रूप का लामे के लिए राज़सवा के सांसर प्रश्ताव में दोनों चीज़े लिखी हुई है विश्यसराज का दर्जा और इस पेसल एकोनोमिक पैसित के लिए हम लड़ते रहें अब जिन्यों की बैठक की मुख्य बाते क्या रहें तो बैठक में राज़दिक प्रश्ताव लाएगे बिहार को विश्यस दर्चा या विश्यस पैकेज की चर्चा हुई इसके साथ साथ बात करें तो एक मांग भी की गई और मांग ये हुई कि नवी अनसूची में इससे शामिल किया जाए आरक्षन का दारा बढ़ाने का स्वागत भी किया गया वहीं नितीश के नित्रित्त में आगे बढ़ने का तरण भी लिया गया तो जारखंड में पार्टी प्रत्याश्य अपना उतारे की ये भी बात हुई इसके साथ साथ मंत्री के कारक्रम की जानकारी मिले कारकरताओं को ये जानकारी मिले इस पर भी बात चीत हुई वहीं पूत अस्तर पर मजबूती कैसे हो इसको लेकर भी संकल्प लिया गया